नमस्कार, मैं S N Singh current affairs के क्लास में आप सबका स्वागत है। आज क्लास करने के पहले करंट अफेयर्स का रूप में बता देना चाहता हूं कि सिक्सटी नाइन्थ बीपीएससी मेंस का क्वेश्चन अभी मार्केट में आया है, चूँकि अभी एग्जाम हुआ है, दो बजे एग्जाम समाप्त हुआ है, तो मैंने यही तय किया था कि कल से ही करंट अफेयर्स का क्लास करूंगा, ताकि स्टूडेंट के सामने सारा बात मैं रखूंगा कि बीपीएससी पीटी और मेंस के क्वेश्चन का ट्रेंड क्या है, करंट अफेयर्स है क्या। क्योंकि आमतौर पर स्टूडेंट के दिमाग में रहता है कि करंट अफेयर्स का मतलब होता है कि सिर्फ और सिर्फ नेशनल, इंटरनेशनल और मिसलेनियस की घटना ही होती है। लेकिन हमारे पढ़ाने का जो तरीका है, अगर आप सब में से कोई मेरे मेरे बारे में जानते होंगे, करंट अफेयर्स के नाम से मैं जानता हूँ, एस एन सर के नाम से, तो उसमें हमेशा से मैंने कहा था कि current affairs history, polity, economy, geography, science and technology, national, international, miscellaneous सब होते हैं। तो अब बीपीएससी पीटी का भी उनहत्तरवीं का क्वेश्चन देखिए, उसके पहले का भी क्वेश्चन देखिए, और हाल के दिनों में जो मेंस का क्वेश्चन का ट्रेंड देखिएगा तो आपको पता चल जाएगा कि करंट अफेयर्स का मतलब क्या होता है। अब जैसा कि अभी क्वेश्चन का मैंने जिक्र किया कि बीपीएससी मेंस में जो क्वेश्चन पूछा गया अभी, उसमें कैसे कैसे टॉपिक से क्वेश्चन आया है, कब तक आया है। तो आज बीपीएससी मेंस का पेपर फर्स्ट था, और जैसा कि आप जानते हैं कि जीएस मेंस का फर्स्ट पेपर में इस बार जो क्वेश्चन आया तो उसमें आपको देखेंगे कि कैसे polity, economy, geography, science, tech से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा है, और आईआर से भी पूछा है, नेशनल इंटरनेशनल से पूछा है। तो जो लोग उनहत्तरवीं पीटी में मेरे को देखा होगा, उस समय मैंने कहा था कि ठीक है मैं आगे क्लास लूंगा। उनहत्तरवीं के मेंस के में भी क्लास मैंने लिया था, और मैंने तय किया था कि सत्तरवीं के बैच में मैं तभी जाऊंगा जब एग्जाम हो जाएगा तब, ताकि कुछ प्रूफ लेकर जाएं कि जो पढ़ाया जाए क्या वो सब आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो जैसा कि मैं पीटी के समय में भी कहा था कि आज का जो क्वेश्चन का ट्रेंड है, चाहे हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, इकोनॉमी हो, ज्योग्राफी हो, general science, science and technology, इस बार देखे होंगे कि उन्हें में खूब पूछा गया, नेशनल इंटरनेशनल की भी बात है।
और एक मिसलेनियस की भी बात होती है। तो आज हम चूंकि अभी पहले मेंस की चर्चा कर देते हैं तो उसके बाद मैं आगे की कहानी बताऊंगा। तो जैसा कि सेकंड पेपर का ये पेपर है, पार्ट है। सेकंड पेपर में पहला क्वेश्चन जो पूछा है, जो निबंध में होता है, वह पूछा है कि लैंगिक रूढ़िबद्ध धारणाओं से मुकाबला करने के लिए भारतीय सर्वोच्च न्यायालय की चिंता का उल्लेख कीजिए। तो उसमें आपने देखा होगा कि इस बार अब ये अगर जो पेपर देखा होगा, मैं पहले से ही कहा था कि पेपर देखना बहुत महत्वपूर्ण है, कैसे ट्रेंड बदल रहा है धीरे धीरे बीपीएससी का, यूपीएससी का पैटर्न पर। तो हाल में समलैंगिकता की बात हुई और बहुत सारे ऐसे मुद्दे आए, समलैंगिक विवाह से लेकर के हाल के अखबारों में ही छाया रहता था। तो सुप्रीम कोर्ट इस पर चिंता व्यक्त किया था, लैंगिक रूढ़िबद्ध या बहुत सारे मुद्दे थे उसको लेकर के। तो एक उदाहरण तो ये हो सकता है। उसी प्रकार भारतीय शासन व्यवस्था में नाग, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023, अभी आप हिट एंड रन के कहानी सुन रहे होंगे। नवंबर में 20 नवंबर को राष्ट्रपति ने इस पर हस्ताक्षर किया था। तो नवंबर 2023 तक का क्वेश्चन पूछा है आपको। तो भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता जो आईपीसीसी और सीआरपीसी में बदलाव की बात हुई है सरकार द्वारा, नवंबर का ही क्वेश्चन है। इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया है। उसी प्रकार निबंध टिप्पणी पर पूछा है। उसी प्रकार कैसे ये पॉलिटी का क्वेश्चन हो गया कि नहीं हो गया, आपको फर्स्ट और सेकंड करंट भी हो गया, पॉलिटी भी हो गया। उसी प्रकार विधायी संस्थाओं में, विधायी संस्थाओं की निर्णय प्रक्रिया में कृत्रिम बौद्धिक क्षमता की भूमिका का मूल्यांकन कीजिए, ई गवर्नेंस एआई। तो किस प्रकार संसद में, और आजकल तो चुनाव में भी, कल के क्वेश्चन हो सकता है कि भारतीय चुनाव में ई एआई की भूमिका। तो इस तरीके से जो क्वेश्चन होता है, तो ऐसे क्वेश्चन होता है। तो इस क्या हो गया, पॉलिटी और साइंस टेक दोनों हो गया और करंट भी हो गया। और एक क्वेश्चन पूछा है, वैश्विक वेतन प्रतिवेदन 2022-23 के मापदंडों और प्रभावों का विवरण कीजिए। और तीसरा पूछा है, भारतीय निर्यात प्रोत्साहन व्यापार नीति जो मार्च में, हम याद कीजिएगा उनहत्तरी में भी चर्चा किए थे कि 31 मार्च को व्यापार नीति की घोषणा हुई थी। तो ऐसे ऐसे ही सब क्वेश्चन होते हैं, ऐसे सब क्वेश्चन आपके सामने है। तो इकोनॉमिक्स भी पूछा, पेपर क्या है, करंट अफेयर्स।
बार बार मैं रिपीट कर रहा हूं, पेपर क्या है? करंट अफेयर्स का। क्वेश्चन क्या क्या पूछा? पॉलिटी से रिलेटेड, इकोनॉमी से रिलेटेड, साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, समझ गए? तो इस तरीके से क्वेश्चन हो गया आपका। ये शॉर्ट में था, बिना अखबार पढ़े क्या लिखा पाएगा? नहीं लिखा। कौन ट्रेडिशनल किताब में ये सब बात लिखा हुआ है? किसी किताब में नहीं मिलेगा आपको। बहुत सारे स्टूडेंट कहते थे कि मेंस के लिए चाहे पीटी के लिए कौन सा किताब है सर, कोई किताब, मैं बार बार बोलता था कि कोई किताब नहीं है, पेपर मस्ट। आपके बाद इसके बाद लॉन्ग क्वेश्चन में जाइए। सितंबर 9 और 10 सितंबर को जी ट्वेंटी का अठारहवां सम्मेलन हुआ था नई दिल्ली में। वसुधैव कुटुंबकम, एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य की ना था भारतीय दर्शन। और पूरा आप जानते हैं कि वसुधैव कुटुंबकम का जो पंचतंत्र में नारा दिया गया था, शब्द है, उपनिषद का शब्द है, और पूरा विश्व हमारा है। और आज पूरे विश्व का जिस तरीके से विरोधाभासी चरित्र होता है, जिस तरीके से जी ट्वेंटी में भारत ने अपना भारतीय दर्शन को दिखाया, आप भी जानते हैं कि साठ शहरों में किया। आपके सामने है क्वेश्चन का रूप पढ़िए पहले, क्वेश्चन का रूप पूरा मोदी का हर जगह आप देखेंगे। कोणार्क मंदिर, रथ का चक्र का चित्र था, नालंदा विश्वविद्यालय का चित्र था, भारत ने नट मंडपम में नटराज की मूर्ति का जिक्र था, ये सब चीज का जिक्र था। इसके बाद उड़ीसा के कोणार्क मंदिर का भी जिक्र था, चो, चोल के काल में भी सब बहुत सारे बने हुए थे मंदिर, उसका भी ठीक जिक्र था। तो इस तरीके से इस बार कैसे पूछा है क्वेश्चन, जरा ध्यान से देखिए कि मोदी ने कैसे कैसे बात बोला था कि आज पूरे विश्व की जरूरत यही दर्शन है। यह कैसे प्रतिबिंबित होता है कि जी ट्वेंटी में भारतीय नेतृत्व प्राचीन दर्शन वसुधैव कुटुंबकम विश्व एक परिवार के रूप में का पालन करने के प्रति प्रतिबद्ध है। भारत की जी ट्वेंटी में वैश्विक सहयोग और विकास में योगदान में भूमिका इस दर्शन के साथ कैसे सं, कैसे संरूपित होती है, इसका मूल्यांकन कीजिए। आप बताए, आप जानते हैं कि जी ट्वेंटी में भारत ने क्या किया था कि घोषणा पत्र पूरी तरह स्वीकार कर लिया गया और भारत इस भारत की एक बहुत बड़ा then है। भारत ने बहुत सारा पहल भी किया और भारत ने क्या किया, विश्व में इसका क्या योगदान रहा, वैश्विक सहयोग विकास में क्या योगदान रहा। सबसे बड़ा योगदान रहा कि पूरा विरोधी सामंजस्य को जुटा दिया एक साथ। जैसे शैव दर्शन में भगवान शिव सबको एक साथ, विरोधी लोगों को एक साथ रखते हैं। आप जानते हैं कि शंकर जी हैं, पार्वती जी हैं, उनका शेर है, इनका गाय है, नंदी है, उनका चूहा है, उनका सर्प है और कार्तिकेय का मोर है, सब एक दूसरे के विरुद्ध है। तो भारत अपनी दर्शन के अनुसार कैसे किया कि पूरे विश्व के जो भी रूस के गुट को और अमेरिका के गुट को, सब जो एक दूसरे के विरोधी थे, सबको घोषणा पत्र में एक साथ स्वीकार करा दिया और सबको मानना पड़ गया। और भारत ने कई पहल किया, ग्लोबल अलायंस की बात किया, कॉरिडोर की बात किया, तो इस तरीके से बायोफ्यूल की बात किया तो भारत ने अपना लैंगिक समानता से लेकर हर क्षेत्र में काम किया। उसके बाद जी ट्वेंटी में भारत की एक बहुत बड़ी उपलब्धि रही है कि भारत विश्व में अपना एक प्रभुत्व दिखाते जा रहा है कि भारत पहल जो जो करता है विश्व मान रहा है। ये हो गया इंटरनेशनल। अब आइए यूसीसी समान नागरिक संहिता, शायद पीटी में भी मैं कहता था कि सब लॉन्ग क्वेश्चन में जाएगा, जो लोग पढ़े होंगे उस समय। जो जो मैं टॉपिक बांटता था वो मैं कहता था कि सब लॉन्ग में जाएगा, समझ गए। तो इस तरीके से भारत की समृद्ध विविधता को ध्यान में रखते हुए भारत में एक समान नागरिक संहिता को लागू करने का पूर्व पूर्वानुमानित सकारात्मक नकारात्मक सामाजिक परिणाम क्या हो सकते हैं, व्याख्या कीजिए। तो याद कीजिएगा कि यूसीसी के बारे में चर्चा हुई थी, थी। तो आप जानते हैं कि समान नागरिक संहिता पर पूरा कमेटी बनी है हर राज्य के द्वारा। सरकार मई में प्रधानमंत्री मोदी ने भोपाल में कार्यक्रम में कहा था। तो इस तरीके से सारा क्वेश्चन पॉलिटी का क्वेश्चन है। ये आप लोग को टेलीग्राम में सब मिल जाएगा। इसरो द्वारा चंद्रयान थ्री मिशन के विशेष संदर्भ में भारत की उभरती हुई अंतरिक्ष शक्ति की स्थिति स्थिति अंतरिक्ष में अन्वेषण में की गई उम्मीदों और उपलब्धियों में से कैसे मेल खाती है, वैश्विक अंतरिक्ष पटल पर प्रमुख खिलाड़ी बनने के भारत की यात्रा में इस मिशन की भूमिका, यह साइंस एंड टेक्नोलॉजी हो गया। समझ गए बात? तो इस सारा टॉपिक आपको करंट से रिलेटेड है, चाहे हिस्ट्री का पॉलिटी का हो, इकोनॉमी का हो, ज्योग्राफी का हो, साइंस एंड टेक्नोलॉजी का हो, ये सब आईआर का हो। तो बहुत पहले मैंने उनहत्तरवीं के समय पढ़ाया था कि करंट का मतलब लोग समझ नहीं पाता है। करंट का मतलब समझता है कि कुछ दिवस, पुस्तक, पुरस्कार, खेल कूद कह दीजिए वो करंट हो गया। ऐसी बात नहीं है। करंट का मतलब हिस्ट्री भी होता है, पॉलिटी भी होता है, इकोनॉमी भी होता है, ज्योग्राफी भी होता है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी भी होता है, नेशनल इंटरनेशनल भी होता है। समझ गए ना बात? तब सवाल है कि करंट अफेयर्स आपने पहले भी पढ़ा होगा, जो भी इस बैच में पढ़ाए होंगे, तो करंट अफेयर्स का जो पढ़ने का तौर तरीका है, आज मेरी मेरी बात पहले ध्यान से आप लोग सुन लीजिए। एक तो मैंने एक चित्र खींचा कि करंट अफेयर्स में national, international, miscellaneous, science tech, economic, geography और पॉलिटी कैसे होता है, तो आपको हिस्ट्री भी कैसे होता है करंट अफेयर्स।
करंट अफेयर्स अगर आप पीटी और मेंस की बात कीजिएगा तो पीटी और मेंस का मैंने जिक्र कर दिया कि कैसे पूछता है मेंस का, पीटी में भी कैसे पूछता है। तो एक पढ़ने का तौर तरीका होता है कि कुछ लोग पढ़ते हैं कि साप्ताहिक करंट पढ़ते हैं, लेकिन साप्ताहिक पढ़ने से कुछ नहीं होता है। अगर पूरे एक महीना का, दो महीना का एक साथ अपना पढ़िएगा तो उसमें बहुत सारी बात आ जाती है। जैसे अगर आप अक्टूबर नवंबर या इधर सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर की भी बात करेंगे, अभी तक की बात करेंगे जनवरी तक, तो बहुत सारा चीज ऐसा आएगा आपको। अब जीएस में आप क्या पढ़ते हैं? History, Indian polity, economy, geography, एक होता है जनरल साइंस, एक होता है साइंस एंड टेक, एक होता है नेशनल इवेंट्स, एक होता है इंटरनेशनल इवेंट्स और एक होता है मिसलेनियस। मिसलेनियस में आप क्या पढ़ते हैं? दिवस, पुस्तक, पुरस्कार, खेलकूद, अन्य गतिविधियां, ये करेक्ट हो गया। इंटरनेशनल में क्या पढ़ते हैं? जो भी जी ट्वेंटी हुआ, जो भी ब्रिक्स हुआ, व्यापार वार्ताएं हुई, टू प्लस टू की वार्ता हुआ, भारत के प्रधानमंत्री विदेश गए आए, कुछ नौसैनिक अभियान अभ्यास हुआ, कुछ सेना अभ्यास हुआ, देश विदेश के साथ जो भी कोरिलेशन होता है, कोई विदेशी आए भी, कोई जाए भी, तंजानिया के आए, ओमान के भी आए राष्ट्राध्यक्ष, भारत के प्रधानमंत्री भी अलग अलग देशों में गए। ये हो गया आपका इंटरनेशनल। नेशनल में जैसे मणिपुर का संकट पूछा है, मणिपुर का संकट हो जाएगा, या इसके बाद अभी जो असम में त्रिपक्षीय समझौता हुआ है उल्फा के साथ, या बहुत सारा नेशनल नक्सलवाद की समस्या की बात आ जाती है, ये सब आपको नेशनल में आ जाता है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी में आपको क्या आ जाएगा? अभी आपको जानते हैं कि एक जनवरी को इसरो ने एक्सपो, एक्सपो, एक्सपो सैटेलाइट भेजा है, ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी। तो इसरो परमाणु कार्यक्रम साइंस एंड टेक्नोलॉजी में आता है, या ग्लोबल कोप 28, कोप 28 की बात कीजिएगा, कोप जैसे कोप 28 की बात कीजिएगा, या जो अभी कहाँ हुआ, दुबई में हुआ। इसके बाद जल प्रदूषण की बात होती है, ग्लोबल वार्मिंग की बात होती है, हैं? तो इस साइंस एंड टेक्नोलॉजी में नासा की बात होती है या परमाणु कार्यक्रम की बात होती है, डीआरडीओ की बात होती है, ये सब आपको साइंस एंड टेक्नोलॉजी में पढ़ना है। इसके बाद कृत्रिम एआई की बात होती है, चैट जीपीटी की बात होती है, इस सब आपको साइंस एंड टेक्नोलॉजी में पढ़ना है। अब आते हैं ज्योग्राफी। ज्योग्राफी में क्या है? ज्योग्राफी में आपको ट्रेडिशनल पढ़ना है, ट्रेडिशनल भी पढ़ना है, लेकिन अभी हाल में जानते हैं कि भूकंप भी चर्चा में था, सुनामी भी अभी चर्चा में था। इसके बाद आप नदी जोड़ो कार्यक्रम की बात कीजिएगा, है? इसके बाद चक, अभी चक्रवात आया था, तूफान कई आए थे, मिचौंग आया, तो ये सब क्या है? जल जीवन हरियाली अभियान बिहार से रिलेटेड भी है। तो बहुत सारा टॉपिक ऐसे भी आते हैं जो ज्योग्राफी से रिलेटेड होते हैं, या इकोनॉमी, पॉलिटी, हिस्ट्री। अब इकोनॉमी की बात कीजिएगा तो पीटी हो या मेंस हो, सब में आपको करंट इकोनॉमी की ही बात होती है, करंट इकोनॉमी की। अब पिछले साल भर का बजट से उठाइएगा तो सब उसी से करंट से रिलेटेड क्वेश्चन होता है, चाहे पीटी हो चाहे मेंस हो। ध्यान से सुन लीजिए, ध्यान से इस बात को कि इकोनॉमी उसी से रिलेटेड आता है। लॉन्ग लॉन्ग क्वेश्चन, संकल्प से सीधी बर्फ, आप जानते हैं कि विकसित भारत की संकल्प यात्रा की शुरुआत हुई है, उसमें लाभार्थियों की बात होती है, तो स्वनिधि योजना, उज्ज्वला योजना, तो उसी में आप अब क्या देख रहे हैं कि बहुत सारा लॉन्ग क्वेश्चन बना देता है बीपीएससी, उसी में आपको पढ़ना है क्या है क्या नहीं है। तो इकोनॉमी पूरा करंट अप्लाइड होता है। पॉलिटी की बात कीजिए और हिस्ट्री की बात कीजिए, तो पॉलिटी की बात कीजिएगा तो पॉलिटी में आपको बहुत सारा चीज है। अभी हाल में महिला जज की मृत्यु हुई, सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज, अभी तो नौ नौ महिला जज हैं इसमें, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की फातिमा बीबी की मृत्यु हुई जो 89 में केरल के वहां पर सुप्रीम कोर्ट में थी, तो फातिमा बीबी की मौत हुई, अभी हाल में निधन हुआ था। उसके बाद मुख्य सूचना आयुक्त की बात होती है, तो मुख्य सूचना आयुक्त जो अभी हाल में कौन बने हैं? केंद्रीय हीरालाल समारिया। और बिहार में भी मुख्य सूचना आयुक्त बने हैं नए त्रिपुरारी शरण, जो मुख्य मुख्य सचिव थे। तो अब एक क्वेश्चन मान लीजिए कि पूछ दिया जाए कि सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश, मुख्य चुनाव आयुक्त, सूचना आयुक्त और राज्यपाल, अगर इस सबका विकल्प रहेगा, आप पूछ देगा इसमें पीटी में कि कौन शपथ नहीं लेता है? सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, मुख्य चुनाव आयुक्त, मुख्य सूचना आयुक्त या राज्यपाल, इन चारों में से कौन शपथ नहीं लेता है? किसको राष्ट्रपति शपथ नहीं दिलाते हैं या राज्यपाल?
कमेंट्स बॉक्स में बताइए। देखिए आप लोग क्वेश्चन समझे कि नहीं ध्यान से। कौन शपथ नहीं लेता है? सुप्रीम कोर्ट के जज, मुख्य चुनाव आयुक्त, मुख्य सूचना आयुक्त, राज्यपाल। तो याद रखिएगा, मुख्य सूचना आयुक्त शपथ लेते हैं। बताइए, अगर बीपीएससी में क्वेश्चन पूछा जाएगा तो मुख्य सूचना आयुक्त संवैधानिक पद नहीं है फिर भी ये शपथ लेते हैं, लेकिन मुख्य चुनाव आयुक्त संवैधानिक पद होते हुए भी शपथ नहीं लेते हैं। याद रखिएगा, चुनाव आयुक्त शपथ नहीं लेते हैं बिना शपथ लिए हुए ही। अभी हाल में इलेक्शन कमिश्नर भी चर्चा में थे, हैं, क्योंकि वो भी क्या करने वाले हैं, नया नियम बनने वाला है, त्रिसदस्यीय नियुक्ति कमेटी बनेगी। अब उसमें क्या होता है अब देखने वाली बात है। अब मान लीजिए कि क्वेश्चन आ गया कि अभी हाल में सुप्रीम कोर्ट की हाईलाइट आई था कि सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज फातिमा बीबी की मृत्यु हुई। तो कल के डेट में क्वेश्चन हो सकता है बीपीएससी का कि बिहार पटना हाई कोर्ट में पहली महिला जज कौन थी? इंदु प्रभा सिंह, न्यायमूर्ति इंदु प्रभा सिंह पहली महिला जज थी पटना हाई कोर्ट में। और पटना हाई कोर्ट की पहली पहली महिला मुख्य न्यायाधीश रेखा मनोहर दोषित। तो क्वेश्चन ऐसे पढ़ना है आपको। करंट का मतलब कुछ लोग समझ नहीं पाता है कि करंट में बस वही चीज रहता है, ऐसा बात नहीं है। अब नवी अनुसूची, बिहार सरकार ने जातीय सर्वेक्षण जो किया और पचहत्तर परसेंट जो आरक्षण किया, इसको केंद्र से क्या मांग किया है कि इसको नौवीं अनुसूची में डाल दिया जाए। अब नौवीं अनुसूची चर्चा में आ गया, तो पॉलिटी का हुआ कि नहीं हुआ? अभी हम टॉपिक बोल देते हैं केवल। चुनाव आयुक्तों की भी बात की है, एक साथ चुनाव भी चर्चा में खूब रह रहा है रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में, तो पॉलिटी हुआ। महुआ मोइत्री मोइत्रा का संसद संसद सदस्यता समाप्त की गई, जिस तरीके से उन्हें अपने पद का दुरुपयोग किया। या राज्यपाल का मुद्दा, जिस तरीके से तेलंगाना, तमिलनाडु, पंजाब इत्यादि राज्यों में, तो जो भी लोग नए हैं वो ध्यान से सुने कि जो भी करंट अफेयर्स का टॉपिक होता है, जब मैं टॉपिक वाइज मान लीजिए कि हम एक काम करेंगे, जब बताते हैं क्या करने वाले हैं हम, तो अभी जो टॉपिक आपको बता रहे हैं कि कैसे करंट होता है, आप भी सुने हैं कि अभी राज्यपाल का मुद्दा सुप्रीम कोर्ट में कैसे चर्चा में आ गया है। कोई भी पेपर आप पढ़ सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि हम ये स्पेशली पेपर बोले, बिहार का पेपर भी, बिहार का भी न्यूज रहता है। तो जो भी चर्चा, जैसे मैंने अभी फातिमा बीबी का जिक्र किया तो उसमें त्रिपुरारी शरण का भी जिक्र किया, ए, उनका किया, इंदु प्रभा सिंह का भी जिक्र किया, केंद्र का मुख्य सूचना आयुक्त का चर्चा किया, तो मैंने बिहार के भी मुख्य सूचना आयुक्त का चर्चा किया आरटीआई 2005 के अनुसार। इसके बाद पॉलिटी में ये सब ठीक है, राज्यपाल कैसे सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आग से मत खेलिए, जनता हुआ जनता के चुने प्रतिनिधियों का जिस तरीके से विधेयक भेज रहा है आप उस पर कुछ विचार कीजिए, मिल राज्यपाल के पद विवाद का मुद्दा बन गया। और इसके बाद अब देखिए कल पीटे मेंस का भी क्वेश्चन आ जाएगा कि सेकंड पार्ट का, उसमें भी आपको पता चल जाएगा कि ट्रेडिशनल क्या चीज पूछा है। इसके बाद आप कहिएगा कि सर करंट हिस्ट्री कैसे हो सकता है, करंट हिस्ट्री कैसे हो सकता है। अब करंट हिस्ट्री कैसे हो सकता है तो आप जानते हैं कि अभी हाल में शांति निकेतन चर्चा में था, शांति निकेतन चर्चा में था, नालंदा विश्वविद्यालय चर्चा में था, कोणार्क सूर्य मंदिर था, नटराज की मूर्ति चर्चा में थी, और एक होयसल मंदिर मंदिर भी कर्नाटक का चर्चा में था। अभी 26 जुलाई दिसंबर को, अभी आप देखे होंगे 26 दिसंबर को क्या मनाया गया था, वीर बाल दिवस। ये क्यों मनता है, सब ऐतिहासिक है। 15 नवंबर को आप देखे होंगे क्या मनाया गया, जनजातीय गौरव दिवस। 2 अक्टूबर को महात्मा गांधी। अब कहिएगा कि हमेशा होता है, महात्मा गांधी का तो हमेशा मनता है, लेकिन आप याद रखिएगा कि बीपीएससी जब क्वेश्चन पूछता है पीटी में, क्योंकि महात्मा गांधी के बिना कोई क्वेश्चन नहीं रहता है, हर जगह महात्मा गांधी, यहाँ भी मेंस में पूछा गया चंपारण सत्याग्रह टिप, टिप्पणी में, और चंपारण सत्याग्रह लॉन्ग में भी पूछा गया अड़तीस नंबर में इस वर्ष। तो जो भी क्वेश्चन अगर पूछा जा रहा है तो कहीं ना कहीं कुछ नया कंटेंट आता है। पहले के क्वेश्चन में अब के क्वेश्चन में बुनियादी फर्क हो जाता है। जैसे पहले क्वेश्चन नहीं पूछा जाता था, कहीं किताब में आपको नहीं मिलेगा कि गांधी को जहर किसने दिया और गांधी को किसने बचाया। जब एक दो बरस से अखबारों में खूब हाईलाइट दिया 2017 से, जब चंपारण सत्याग्रह की शताब्दी वर्ष मनाई जा रही थी, तब यह चीज का जिक्र हुआ कि नाथूराम गोडसे मारने वाले को तो सब लोग जानते हैं, चर्चा करते हैं। जब भी 30 जनवरी आएगा, 2 अक्टूबर आएगा, गांधी जी चर्चा में रहते हैं, अखबार में चर्चा में रहते हैं।
तो उस समय तो देखिएगा कि बीपीएससी अड़सठवीं में भी पूछा, उनहत्तरवीं में भी पूछा कि गांधी को किसने जहर दिया और गांधी को किसने बचाया, तब तक मियाँ की चर्चा होती है। या गांधी जी पहली बार सड़सठवीं में पूछा था कि जब दक्षिण अफ्रीका से भारत आए थे तो पहली बार किस सम्मेलन में भाग लिए थे, पहली बार किस सभा में, सार्वजनिक सभा में भाग लिए थे, तो वो तो बनारस में लिए थे, तो फरवरी में। तो कहने का मतलब है कि गांधी से रिलेटेड कुछ यूनिक यूनिक बातें आपको दिमाग में रखना पड़ेगा, क्योंकि गांधी से रिलेटेड अलग अलग टाइप के क्वेश्चन आते रहते हैं। उसी प्रकार बिरसा मुंडा की चर्चा हुई, चूंकि प्रधानमंत्री मोदी खूंटी गए थे, वहीं से आपको जानते हैं कि जनजातियों कल्याण के लिए एक योजना की शुरुआत की है। देश में जो भी आदिम जनजाति वाले कुछ जिले हैं वहां के लिए। और दूसरा बात, इस संकल्प से सीधी यात्रा, विकसित भारत की संकल्प की सीधी यात्रा जो 15 नवंबर से खूंटी से शुरू हुआ वो 26 जनवरी को समाप्त होगा। जो भी योजनाएं सरकार चला रही है, अभी सब योजना की बात तो इकोनॉमी में आ जाएगा आपका। तो इस तरीके से बात हुआ। आपको वित्तीय समावेशन जब टॉपिक आएगा तो उसमें आप लिख सकते हैं। तो इस तरीके से बात, एक आंकड़ा आ रहा है। उसी प्रकार गांधी की प्रासंगिकता की बात आ जाएगी तो बहुत सारा टॉपिक लिखिएगा। लघु कुटीर उद्योग की बात करेंगे तो प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना की जिक्र कीजिएगा। संविधान में गांधी कहाँ कहाँ है, हर जगह है। एक दिन भी संविधान सभा की बैठक में नहीं गए, लेकिन गांधी जी की छाप पूरे संविधान पे है, चाहे लोक कल्याणकारी राज हो, ग्राम स्वराज की बात हो, पंचायती राज व्यवस्था की बात हो, ये सारे चीज में गांधी है, हैं। इसके बाद अगर इकोनॉमी की बात कीजिएगा तो गांधी वोकल फॉर लोकल में है। ग्राम, आप जानते हैं कि आत्मनिर्भर भारत, कोरोना काल में भी गांधी बोले थे कि प्रकृति के साथ अन्याय मत कीजिए, ये हुआ कोरोना काल में गांधी की प्रासंगिकता हुई है। आत्मनिर्भर भारत की बात आई तो गांधी की प्रासंगिकता हुई। तो विश्व में आज जो भी हिंसा हो रही है वहां भी गांधी की प्रासंगिकता की चर्चा होती है। तो नए कलेवर में तो इस तरीके से समझ गए ना बात। अब उसी तरह मान लीजिए कि अब हम लिखे शांति निकेतन। आप जानते हैं कि शांति निकेतन होयसल मंदिर को दिया गया यूनेस्को द्वारा रियाद में जो बैठक हुआ था दुबई में, उसमें विश्व धरोहर घोषित किया गया। अब आप लोग सभी लोग बताइएगा, ये बहुत आसान क्वेश्चन मैं पूछने जा रहा हूं कि कलकत्ता स्थित या पश्चिम बंगाल के में जो स्थापित शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी। अब आप लोग कमेंट्स में बताइए कि किसने की थी, शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी। कितना बड़ा ब्लंडर हो गया, बहुत सारे यूट्यूबर भी दिए होंगे, बहुत सारे जगह आप पढ़ भी लिए होंगे, यहीं पर आप बीपीएससी में मार खा जाइएगा। ये आपको थोड़ा सा कड़वी गोली लगेगी, शांति निकेतन की स्थापना, ध्यान से सुनिएगा, शांति निकेतन की स्थापना अठारह ईस्वी में रविन्द्रनाथ टैगोर के पिता देवेंद्र नाथ टैगोर ने किया था। देवेंद्र नाथ टैगोर, मैं बार बार बोल रहा हूं, देवेंद्र नाथ टैगोर ने कलकत्ता स्थित शांति निकेतन की स्थापना किया था और वहां पर 1901 में रविन्द्रनाथ टैगोर ने विश्व भारती की स्थापना की, जो 1921 में विश्वविद्यालय का दर्जा मिला और उन्नीस सौ इक्यावन में इसे केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा मिला। लेकिन उस केंद्रीय हर केंद्रीय विश्वविद्यालय का चांसलर कौन होता है? तो हर केंद्रीय विश्वविद्यालय का चांसलर राष्ट्रपति होता है। लेकिन एकमात्र शांति निकेतन की स्थापना, शांति निकेतन का जो केंद्रीय विश्वविद्यालय है उसका पदेना अध्यक्ष कुलपद कुलाधिपति प्रधानमंत्री होता है। ये सब याद रखिएगा। अब बताइए बीपीएससी क्वेश्चन जब पूछेगा तो बीपीएससी प्रारूप लगाइएगा कि अरे तो रविन्द्रनाथ टैगोर हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे थे, बताने वाले भी बताते जा रहे थे कि रविन्द्रनाथ टैगोर, ऐसा बात नहीं है। तो ऐसे छोटी छोटी बात आपको दिमाग में रखना है, कैसे करेक्ट हो जा है। होयसल मंदिर, नालंदा विश्वविद्यालय, कोणार्क सूर्य मंदिर कैसे कैसे बना, किस काल में बना। वीर बाल दिवस की चर्चा करें तो वीर बाल दिवस आप जानते हैं कि जोरावर सिंह और फतेह सिंह जो वीर नौ बरस के और एक सात बरस के बच्चे थे, चमकौर के युद्ध के बाद किस तरह गंगू रसोईया ने अंग्रेजों को सूचना दिया, वजीर खान, अंग्रेजों को नहीं सॉरी मुगलों को, और वजीर खान ने दोनों को जिंदा चुनवा दिया था। तो प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था 22 जनवरी, जब 9 जनवरी 1922 को जब मनाया जा रहा था गुरु गोविंद सिंह की प्रकाश उत्सव बरस, जैसे इस बरस तेरह पंद्रह तेरह से पंद्रह जनवरी को मनाया जाएगा, तो ये सब चर्चा इतिहास का चीज है। पहले दिवस हम मिसलेनियस में क्या पढ़ते हैं, दिवस पुस्तक। तो क्या आज से दो तीन वर्ष पहले कोई जनजातीय गौरव दिवस पढ़ता था कि पंद्रह नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाता था? अब पढ़ना है। या छब्बीस दिसंबर को वीर बाल दिवस मनाया जाता है, अब पढ़ना है। इतिहास से रिलेटेड है। वहाँ भी बिरसा मुंडा की कहानी आती है, यहाँ भी गुरु गोविंद सिंह के पुत्रों की कहानी आती है। अब कल जनवरी में गुरु गोविंद सिंह चर्चा में आ जाएंगे। तो इस तरीके से हिस्ट्री का अब हम कितना चर्चा करें। हम आपको एक, अगर मेरी बात को जितने लोगों ने सुना, तो एक निष्कर्ष पर जो पहुंचे होंगे, जो आज तक करंट अफेयर्स का जो एक फोबिया बना हुआ था आपको, जो नए लोग हैं, पुराने लोग अगर सुने होंगे जो उनहत्तरवीं और पीटी मेंस में, तो वो तो समझ जाएंगे कि मेरा क्या पढ़ाने का तरीका था। लेकिन जो करंट अफेयर्स पढ़ने पढ़ाने का जो तौर तरीका है, हम आमतौर पर देखते हैं कि लोग बस नेशनल, इंटरनेशनल और मिसलेनियस की चर्चा कर देते हैं, तो सिर्फ वही करंट अफेयर्स नहीं होता है। आप मेरे, हम छात्रों से यही कहेंगे कि करंट को थोड़ा ब्रॉड में ले जाइए, क्योंकि करंट अपने आप में बड़ा विशाल है, ये अपने आप में बहुत व्यापक है। सब जीएस को, सब पार्ट जीएस के जितने पार्ट्स है, इस सबको अपने में समेटे हुए है। आपके सामने मैं सब पर उदाहरण दे सकता हूँ। अब मान लीजिए कि 9 जनवरी है, तो 4 दिन के बाद 9 जनवरी आएगा, तो 9 जनवरी क्यों मनता है प्रवासी भारतीय दिवस? तो पहले तो नहीं था, ये बाद में अटल बिहारी वाजपेयी के समय 2003 से मन रहा है। तो ये क्यों मनता है? ये मनता है गांधी जी के दक्षिण अफ्रीका से भारत आगमन के उपलक्ष्य में। और इसके लिए किस कमेटी ने सिफारिश किया था कि 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाए? लक्ष्मी मल सिंघवी समिति। और उसी के सिफारिश पर, चूंकि 9 जनवरी क्यों? क्योंकि 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत आए, उनसे बड़ा प्रवासी कौन था? प्रवासी भारतीय दिवस मना। अब लॉन्ग क्वेश्चन में हो सकता है कि अब प्रवासी भारतीयों का भारत के विकास में योगदान, पिछले वर्ष थीम भी था, हो सकता है कल बीपीएससी मेंस अगर पूछता तो पूछ देता। तो इस तरीके से मान लीजिए कि अभी अक्टूबर में राष्ट्रपति आई थी बिहार, और बिहार आई थी तो बिहार आई थी तो क्या की थी? चौथी कृषि रोड मैप। अब चौथा कृषि रोड मैप की चर्चा जब कीजिएगा तो बिहार के कृषि रोड मैपों की पूरी चर्चा कीजिएगा, और चौथा कृषि रोड मैप से बिहार कैसे आगे बढ़ेगा। इसके अलावा हरित क्रांति के जनक एम एस स्वामीनाथन का निधन हुआ। मोमकुम्बु सवा शिवन शिवाना स्वामीनाथन इनका पूरा नाम है। कल इंटरव्यू में जाइएगा तो अगर कल से इंटरव्यू 8 तारीख से शुरू हो रहा है अड़सठवीं का, आखिर से पूछ दिया कि एम एस का फुल फॉर्म क्या है, मोमकुम्बु सवा शिवन स्वामीनाथन। तो हाल में अगस्त में मृत्यु हुई। तो क्या किए थे? हरित क्रांति के जनक थे, हरित क्रांति के क्षेत्र में काम किए। तो जो 7 जिले जो गेहूं क्रांति किए थे, पहले हरित क्रांति का नाम था गेहूं क्रांति, उस 7 जिले, 7 राज्यों के 7 जिलों में शुरुआत हुआ था। उसमें बिहार का कौन सा जिला था? अगर ये बीपीएससी पूछ दिया तब, तो बिहार का जिला था शाहाबाद, जो आज आरा कहा जाता है, भोजपुर, सासाराम, रोहतास, बक्सर, कैमूर, सब मिला करके बनता है। इस तरीके से बात होता है।
तो करंट अफेयर्स का मतलब ये होता है व्यापक। आप थोड़ा जो लोग नए हैं ये बात समझिए, क्योंकि बीपीएससी कितना व्यापक होता जा रहा है। आप सोचिए कि भारतीय साक्ष्य संहिता 2023 नवंबर तक लगे रहिएगा, जिस दिन एग्जाम हो उसके एक महीना पहले तक का क्वेश्चन पूछा है। मार्च से क्वेश्चन उठाया है, तीस इकतीस मार्च को नई व्यापार नीति की घोषणा हुई थी, उसके बारे में भी पूछा है टिप्पणी में। तो आप क्वेश्चन देखिएगा तो ऑटोमेटिक आपको पता चल जाएगा कि बीपीएससी कैसे क्वेश्चन पूछ रहा है, कहाँ से पूछ रहा है। तो ये पेपर पढ़िएगा तब हमारा काम रहेगा कि हम करंट अफेयर्स को कैसे आपको सामने रखें। तो हम अभी जो पढ़ाएंगे अक्टूबर नवंबर दिसंबर मान लीजिए है, तो अक्टूबर नवंबर मान लीजिए किसी तीस सितंबर को आपका एग्जाम है, तो अक्टूबर से लेकर के अगस्त तक की बात या जुलाई तक की बात होगी। उसमें हिस्ट्री से रिलेटेड क्या है, पॉलिटी से रिलेटेड क्या है, इकोनॉमी से रिलेटेड क्या है, ज्योग्राफी से रिलेटेड क्या है, या साइंस टेक की दृष्टि से क्या है, उसी में आपको बता देंगे। देखिए लॉन्ग जाएगा। हम जब उस समय बताए थे कि जी ट्वेंटी लॉन्ग में जाएगा, ब्रिक्स लॉन्ग में जाएगा, व्यापार नीति लॉन्ग में जाएगा। पिछले वर्ष कॉलेजियम पूछा था तो लॉन्ग में बताए थे कि लॉन्ग में। तो कोई भी क्वेश्चन जो पूछा जाता है इस टाइप से पूछा जाता है। तो अब जैसा कि आप कहिएगा कि नालंदा विश्वविद्यालय से, आप जानते हैं कि नालंदा विश्वविद्यालय क्यों चर्चा में था, सब जी ट्वेंटी के सम्मेलन में सब चर्चा में था और ये बिहार में बना था। भारत का प्राचीनतम विश्वविद्यालय कौन था? अगर डायरेक्ट पूछा जाए तो आप बता दीजिएगा नालंदा, लेकिन तक्षशिला था। तक्षशिला सात सौ बीसी का पहले था, जहाँ आर्यभट्ट ही चाणक्य पढ़े थे, चंद्रगुप्त मौर्य पढ़े थे, और ये विश्व का पहला आवासीय विश्वविद्यालय था, प्राचीन विश्वविद्यालय नालंदा भी था, जो पांचवी शताब्दी ईस्वी में कुमारगुप्त प्रथम के समय में हुआ था। ये सब क्वेश्चन होता है। तो मैं समझ रहा हूँ कि जहाँ तक मैं समझता हूँ कि आप लोगों को ये करंट जिस तरीके से मैंने समझाया वो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। और जिस क्या इस तरीके से पढ़ने का तौर तरीका है कि नहीं सही, पहले बताइए, क्योंकि इसमें इसमें मेंस के भी बारे में आपको पता चलते जाएगा। तो आप लोग अगर चाहें तो कुछ कमेंट्स बता सकते हैं, कमेंट्स में कुछ चर्चा कर सकते हैं।